नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel RJ nursing academy पे। फ्रेंड्स, आज बात करने वाले हैं एक न्यू रिक्रूटमेंट के बारे में जो कि एक परमानेंट वैकेंसी है और इसके अंदर सबसे इम्पोर्टेंट इसको एनएचएम के द्वारा वैकेंसी को निकाला गया है। तो कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, क्या इसमें प्रोसेस रखी गई है, कैसे आपको इसको अप्लाई करना है, सिलेक्शन प्रोसेस इसके अंदर क्या होने वाला है, तो सारी डिटेल से बात करेंगे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा, ओके। और अपने चैनल सेकंड नर्सिंग चैनल का जो अपना चैनल है उस नर्सिंग एग्जामपुर, नर्सिंग एग्जामपुर को भी सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो फ्रेंड्स, चलते हैं इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशंस पे, जिससे कि इसकी पूरी डिटेल से बात करेंगे। तो इसके लिए आपको सबसे पहले जो धीरे-धीरे नीचे स्क्रॉल करना है और जो रिक्रूटमेंट या एडवर्टाइजमेंट का जो टैब आपको दिखाई दे रहा है इसमें आपको क्लिक करना है। और इसमें क्लिक करने के बाद में जो इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है या इसको ऑनलाइन कैसे अप्लाई करना है ये भी बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको इसमें क्लिक कर लेना है और धीरे-धीरे इसको नीचे स्क्रॉल करना है, जिसमें जो स्टाफ नर्स परिचारिका इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन इसके अंदर है। संशोधित विज्ञापन स्टाफ परिचारिका स्टाफ नर्स ऑनलाइन आवेदन करें, अप्लाई ऑनलाइन। यहाँ से आप इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हो या इसके आवेदन है उसको भी यहाँ से ऑनलाइन कर सकते हो। तो सबसे पहले इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है इसको डाउनलोड कर लेते हैं और इसकी जो टर्म कंडीशंस है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होने वाला है, कैसे आपको फॉर्म सबमिट करना है और इसमें कितना एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस क्या है, सारी डिटेल से बात करते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले बात कर लेते हैं वैकेंसी की वेकेंट पोजीशंस के बारे में। तो स्टाफ नर्स एंड परिचारिका जो वैकेंसी है इसकी टोटल पोस्ट यहाँ पे दी गई है 569, 569 पोस्ट इसके अंदर दी गई है, जिसमें रायपुर के अंदर 92, बिलासपुर के अंदर 191, सर सरगुजा के अंदर 135 और बस्तर के अंदर 151। तो टोटल इसके अंदर 569 पोस्ट है, जिसके अंदर इसको अलग-अलग कैटेगरी में इसको डिवाइड किया गया है, ये आप इसमें देख सकते हो। और सीधी भर्ती है, रिक्त पद के आधार पर इसमें वैकेंसी को निकाला गया है। और फ्रेंड्स, ये एक परसेंटेज बेस पे होने वाली वैकेंसी है, तो ऐसा ना सोचे कि इसके अंदर एग्जाम होगा, परसेंटेज बेस पे होने वाली वैकेंसी है। और इसके अंदर स्टाफ नर्स की पोस्ट है। तो नेक्स्ट बात करते हैं इसके अंदर जो वैकेंसी है इसको संचालना संचालनालय स्वास्थ्य सेवाएं छत्तीसगढ़ एनएचएम छत्तीसगढ़ के द्वारा वैकेंसी को निकाला गया है। इंद्रावती भवन तृतीय तल नया नया रायपुर के अंदर वैकेंसी को निकाला गया। 17/8/2020 को इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज किया गया था, बट कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से वीडियो नहीं बना पाया इसके लिए। और फ्रेंड्स, इसकी सबसे इम्पोर्टेंट जो खास बात है, इसको सत्रह पाँच दो हज़ार बीस से इकतीस आठ दो हज़ार बीस तक शाम को पाँच बजे तक आप इसको अप्लाई कर सकते हो, सबसे इम्पोर्टेंट। ओके, और इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो आपको घेरे के अंदर दिखाई दे रहा है, W W dot C G health dot nic dot in, इस पर आप अप्लाई कर सकते हो या इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं वैकेंसी के बारे में, मैंने आपको बता दिया है। और इसमें आपका जो सैलरी है वो वेतनमान रहेगा पाँच हज़ार दो सौ से बीस हज़ार दो सौ के समथिंग। ग्रेड वेतन है इसके अट्ठाईस सौ ग्रेड पे की वैकेंसी है और तृतीय इसको थर्ड ग्रेड के अंदर माना गया है क्योंकि ये स्टेट की वैकेंसी है। नेक्स्ट बात करते हैं इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस के बारे में। तो शैक्षणिक योग्यता BSc nursing, post basic BSc nursing या जीएनएम किए हुए कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकता है। और नर्सिंग काउंसिल जो वहाँ का रजिस्ट्रेशन है उसमें आपको उसमें होना ज़रूरी है। छत्तीसगढ़ नर्सिंग काउंसिल से रजिस्टर्ड कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट है एज लिमिट की अगर बात करें तो एज लिमिट इसमें 18 ईयर न्यूनतम है और 35 ईयर इसमें मैक्सिमम एज रखी गई है। छत्तीसगढ़ के जो मूल निवासी है उनको इसमें रिजर्वेशन मिल रहा है। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं जो महिला कैंडिडेट है उनको और स्पेशल यहाँ पे रिजर्वेशन दिया जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं जो पद है, अभ्यर्थी केवल एक ही संभाग हेतु आवेदन कर सकते हैं, मतलब एक ही जगह से एक कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। चार पांच पोस्ट जगह पोस्ट है बट उसमें अप्लाई नहीं कर सकते, ओनली एक पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट इसकी जो कंडीशन है वो दी गई है, उसको आप पढ़ सकते हो आराम से। इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको डाउनलोड कर लेना है। और सबसे इम्पोर्टेंट इसको आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। और इसके अंदर सबसे इम्पोर्टेंट कि इसमें कोई भी फीस का ऐसा प्रावधान नहीं दिया गया है कि इसमें आपकी फीस कितनी लगनी है, क्या इसमें आपको कैसे अप्लाई करना है, फीस का कोई प्रावधान नहीं है। और सबसे इम्पोर्टेंट इसमें आपका जो सिलेक्शन है वो मेरिट के हिसाब से इसमें आपका सिलेक्शन होने वाला है। इसमें साफ साफ दिया गया है कि न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता के कुल प्राप्तांकों की गणना शिक्षा की पूर्ण अवधि के अर्जित कुल प्राप्तांकों के प्रतिशत के औसत के आधार पर अधिकतम 85 अंक प्रस्ताव प्रावधानिक है। ओके, 85 नंबर आपकी जो शैक्षणिक योग्यता मतलब एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है उसके आधार पे इसमें लिया जाएगा। और 15 नंबर है जो आपका एक्सपीरियंस के आधार पे इसमें प्रति वर्ष थ्री अंक आपको देकर इसमें 15 नंबर दिया जाएगा। और लास्ट में जो टोटल योग है टोटल उसका नंबरिंग किया जाएगा और उसको मेरिट के हिसाब से जो सूची है वो तैयार की जाएगी। तो ये है इसकी प्रोसेस, सिलेक्शन प्रोसेस। और नेक्स्ट बात करते हैं कि आपको इसमें ऑनलाइन अप्लाई करना है, साफ साफ दिया गया है और आप इसको अप्लाई कर सकते हो। ऑल इंडिया कैंडिडेट्स की वैकेंसी नहीं है, स्टेट की वैकेंसी है। फिर भी अगर आपको डाउट हो तो प्लीज़ कांटेक्ट करके ज़रूर देखिए इस वैकेंसी के बारे में। और अगर फिर भी आपको आपको डाउट हो तो प्लीज़ comment बॉक्स में ज़रूर comment करें, रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे, धन्यवाद फ्रेंड्स।